जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लुओ फैंग उन सभी नोलांसन क्लैन वालों को चकमा देकर अपनी फैमिली और बाकी सभी होस्टेजेस को बचाकर वहां से निकल जाता है और ये देखकर उन सभी को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है। वो सभी लोग फैंग का पीछा करने लगते हैं। अब आगे इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि फैंग अपने स्पेसशिप में बहुत ही तेज़ी के साथ फ्लाई करता हुआ जा रहा होता है और ये नोलांसन क्लैन वाले उसका पीछा कर रहे होते हैं। वहीं स्पेसशिप के अंदर हम देखते हैं कि लुओ फैंग के वो सिल्वर गार्ड्स सभी होस्टेजेस को यहाँ पर छोड़ देते हैं। यूजिन वहाँ पर आकर अपने आसपास देखने लगती है तो उसे वहाँ पर लुओ फैंग नजर नहीं आता। तभी पीछे से लुओ फैंग कहता है यूजिन। उसकी आवाज़ सुनकर यूजिन थोड़ी सी हैरान हो जाती है और फिर जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है तो उसे वहाँ पर फैंग नजर आता है और वो भाग कर जाकर उसके गले लग जाती है और उससे कहती है कि मुझे लगा था कि मैं तुम्हें और अपने बच्चों को दोबारा कभी भी नहीं देख पाऊंगी। फैंग उससे कहता है फिक्र नहीं करो, अब तुम सेफ हो। तभी फैंग का ब्रदर भी वहां पर आ जाता है जिसे देखकर फैंग उससे पूछता है हुआ तुम ठीक हो ना? जिस पर हुआ खुश होते हुए कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अपनी फैमिली को सेफ देकर लुओ फैंग काफ़ी खुश होता है। तभी वो दूसरी तरफ देखता है जहाँ पर पांचों कंट्रीज़ के लीडर होते हैं। वो सभी लुओ फैंग को इशारा करके बताते हैं हम भी ठीक हैं। अब इसके बाद वह स्पेसशिप के ये सिस्टम लुओ फैंग को बताता है कि नोलांसन क्लैन वाले हमारे पीछे बड़ी ही तेज़ी के साथ आ रहे हैं। ये देखकर फैंग कहता है कि अगर हम ख्याल नहीं रखते तो इन प्लेनेट हाईजैकर से हमारी अर्थ को किसी भी टाइम बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। और फिर वो गुस्से में कहता है कि अगर ये लोग अर्थ को इतना ज़्यादा लाइक करते हैं तो फिर क्यों ना इन लोगों को हमेशा के लिए यहीं पर रख लिया जाए, मीन्स कि इन लोगों को यहीं पर मार डालें। और फिर वो बबाता से कहता है कि इन सब की कॉम्बैट पावर को एनालाइज करके बताओ, जिस पर बबाता उसे कहती है हाँ मैं इस पर काम कर रही हूँ। और फिर उन सभी की पावर्स को चेक करते हुए बबाता उनके लेवल्स के बारे में बताने लगती है। ये जो लोग हमारे पीछे आ रहे हैं इनमें जो सबसे आगे पंद्रह लोग हैं वो लोग स्टार लेवल के नाइन्थ लेवल पर हैं और बाकी के सभी स्टार लेवल सेवन और एट के वॉरियर्स हैं। इनमें पूरा स्टार लेवल के लेवल नाइन्थ पर है जो कि सबसे ज़्यादा पावरफुल है। टोरवो भी स्टार लेवल के नाइन्थ लेवल पर है और रोन्स वो स्पिरिचुअल मास्टर है। उनकी आर्मी की कॉम्बैट पावर के बारे में जानकर फैंग कहता है अगर ऐसा है तो फिर हमें इनमें से जो सबसे छोटी मछली है पहले उसका ख्याल करना होगा, यानी कि पहले इन सभी को निपटाना होगा और फिर इसके बाद हम पूरा पर फोकस करेंगे और इनकी बाकी जितनी भी टीम है उन सबके साथ निपटेंगे। बबाता, तुम अर्थ के इंटेलिजेंट सिस्टम नेटवर्क सैटेलाइट के साथ कनेक्टेड हो तो क्या तुम उनके ट्रैकिंग सिग्नल्स को इंटरप्ट कर सकती हो? जिस पर बबाता उसे कहती है कि हमने पहले ही इस टेक्निक को यूज़ किया है, इसलिए वो लोग ये समझ जाएंगे, इसलिए वो लोग इसका सामना करने के लिए पहले से ही तैयार होंगे। इस बार हमें अपनी ट्रिक को चेंज करना होगा। बबाता की यह बात सुनकर अटूका के भी कान खड़े हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ बबाता बता रही होती है कि हम इस बार कौन सी ट्रिक को यूज करेंगे। वो देखो हमारे सामने तूफानी बादल हैं, मैं अपने इस एयरक्राफ्ट को वहां पर ले जाऊंगी और फिर लेजर पल्सेस को यूटिलाइज करके इन स्टॉर्म क्लाउड्स की अटेंशन को अट्रैक्ट करूंगी ताकि मैं इनको इस्तेमाल करते हुए इनके बीच से एक रास्ता बना पाऊं, जो अभी इस वक्त अर्थ की टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए करना थोड़ा सा मुश्किल है।
पर ये जो रास्ता मैं बनाऊंगी ये हमारे एयरक्राफ्ट के सिग्नल्स को ब्लॉक कर सकता है, जिससे ये नोलांसन क्लैन वाले हमें ट्रैक नहीं कर पाएंगे और हम इन्हें चकमा दे सकते हैं। वो बात है कि ये ट्रिक देखकर अटोका बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाती है और वह जल्दी से आकर उसके घुटनों पर बैठ जाती है और कहती है, नहीं नहीं ऐसा मत करो, मेरे पास इतनी ज्यादा पावर नहीं है, मैं इतना ज्यादा आउटपुट नहीं दे सकती, अगर ऐसा हुआ तो फिर मैं। पर वो बाता उसे चुप करवा देती है और उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसके पास आकर कहती है, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगी। ये सुनकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और वहाँ से बचकर भागने लगती है। वो बाता उसकी टेल से उसे पकड़ लेती है। अटूका कहती है, नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं करना चाहती। फैंग बुबाता के इस प्लान को सुनकर कहता है, वेरी गुड। और फिर वो अपने सभी वॉरियर से कहता है, टाई नान ही ओगवो, एक बार जब हमारा प्लेन इन स्टॉर्म क्लाउड्स के अंदर इंटर हो जाएगा तो फिर हमारे सिग्नल्स खत्म हो जाएंगे, जिस वजह से वो नोलांसन क्लैन वाले हमें ट्रेस नहीं कर पाएंगे। तो तुम लोग फौरी तौर पर स्पेसशिप से बाहर निकल जाना और टोरवो और बाकी सभी को गुमराह कर कर यहाँ से दूर ले जाना, जिस पर वो सभी हाँ करते हैं। अब फैंग अपने मन में कहता है कि इसके बाद मैं उन स्टार लेवल सेवन और एट के वॉरियर्स को संभाल लूंगा गोल्डन हॉर्न बहमूद की बॉडी को यूज करते हुए, जब कैप्टन पूरा टोरवो और रोन्स हमारे स्पेसशिप से दूर चले जाएंगे। अब इसके बाद हम देखते हैं कि फैंग का स्पेसशिप बड़ी ही तेजी के साथ स्टॉर्म क्लाउड्स की तरफ आगे बढ़ रहा होता है और वहीं दूसरी तरफ नोलांसन क्लैन वाले भी फैंग का पीछा कर रहे होते हैं और उन्हें फैंग पर काफी ज्यादा गुस्सा भी आ रहा था। बबाता अपने स्पेसशिप को स्टॉर्म क्लाउड्स के अंदर ले जाते हुए काफी खुश हो रही होती है, तो वहीं दूसरी तरफ अटूका वो तो बहुत ही ज्यादा डर रही होती है, वो यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहती है। अब इनका स्पेसशिप उस स्टॉर्म के अंदर इंटर होने ही वाला होता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कैप्टन पूरा अपने रिस्ट डिवाइस पर देख रहा होता है कि उसकी पूरी आर्मी बहुत ही जल्द इनके स्पेसशिप तक पहुंचने वाली है। ये देखकर वो खुश हो जाता है। अब बबाता जैसे ही देखती है कि उनका स्पेसशिप स्टॉर्म के अंदर इंटर हो रहा है तो वो जल्दी से अपने प्लान को स्टार्ट कर देती है। ये देखकर अटूका बहुत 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 ही ज्यादा डर जाती है, पर बबाता कहाँ रुकने वाली थी। बबाता के ये प्लान स्टार्ट करते ही हम देखते हैं कि उनके स्पेसशिप के सामने एक एनर्जी बीम बनना शुरू हो जाती है और वो एनर्जी बीम इन स्टॉर्म क्लाउड्स को चीरते हुए उनके अंदर रास्ता बना देती है। ऐसा करने की वजह से स्टॉर्म के अंदर जितने भी थंडर्स होते हैं वो सभी के सभी इनके स्पेसशिप की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और इनके स्पेसशिप के ऊपर अपनी बिजलियां बरसाने लगते हैं। लेकिन इनका ये स्पेसशिप उन सभी थंडर्स को अपनी एनर्जी में कन्वर्ट कर लेता है और अपनी इस एनर्जी बीम की पावर को और भी ज्यादा बढ़ा देता है, जिसकी वजह से उनकी एनर्जी बीम बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाती है और वहां पर उस स्टॉर्म के अंदर इस एनर्जी बीम के आसपास थंडर की एक टनल बन जाती है। ऐसा करने की वजह से अटूका का प्रोसेसिंग सिस्टम बहुत ही ज्यादा हीट हो जाता है और वो बुवाता के पैरों में गिरकर गिड़गिड़ाने लगती है, नहीं ऐसा मत करो, मैं ये इस बार वाकई में ही पूरा नहीं कर पाऊंगी। पर बुवाता उसकी एक भी नहीं सुनती और वो इस प्रोसेस को चलने देती है, जिस वजह से हम देखते हैं कि अब इनका ये स्पेसशिप उस टनल के अंदर इंटर हो चुका था और वो उसके अंदर से होता हुआ स्टॉर्म के अंदर से गुजरने लगता है। नोलांसन आर्मी भी इनके पीछे पीछे आ रही होती है, पर तभी इनके रेडार से लुओ फैंग का स्पेसशिप गायब हो जाता है। ये देखकर कैप्टन कहता है कि स्टॉर्म की वजह से लुओ फैंग का स्पेसशिप गायब हो गया है, हमें उनके सिग्नल्स नहीं मिल रहे। टोरवो कैप्टन से कहता है, ऐसा लगता है कि वो स्टॉर्म क्लाउड्स हमारे सिग्नल्स को ब्लॉक कर रहे हैं, ये अर्थ की ट्रैकिंग सैटेलाइट्स तो बहुत ही ज्यादा बेकार हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फैंग का स्पेसशिप तूफान के अंदर से होता हुआ जा रहा होता है। ये देखकर वो सब लोग काफी परेशान हो रहे होते हैं कि कहीं स्पेसशिप को कुछ होगा तो नहीं।
अब बबाता फैंग को बताती है, लुओ फैंग, हमारे स्पेसशिप के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स ब्लॉक कर दिए गए हैं, जिस वजह से वो लोग हमें ट्रैक नहीं कर पाएंगे। इसलिए अब हम क्वांटम सिग्नल्स के थ्रू कम्युनिकेट करेंगे ताकि हम एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रहें। अब ये सारी बात सुन लेने के बाद लुओ फैंग भी जैसा उसने प्लान बनाया था उसके अकॉर्डिंग चलता है और अपने सभी वॉरियर से कहता है, आगे बढ़ो। मेंग यी, ओगी और बाकी सभी वॉरियर स्पेसशिप से बाहर आ जाते हैं और वहां से दूसरी साइड फ्लाई करके जाने लगते हैं। उन सभी के वहां से फ्लाई करके जाने के सिग्नल्स इन नोलांसन क्लैन वालों को मिल जाते हैं। ये देखकर टोरू अपने कैप्टन को बताता है। ये देखकर कैप्टन कहता है, ऐसा लगता है कि वो स्टार लेवल एट और नाइन के गार्ड्स अपने स्पेसशिप की प्रोटेक्शन कर रहे हैं, हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए। ये सभी लोग अब उन्हें फॉलो करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्पेसशिप के अंदर बबाता फैंग को बताती है कि नोलांसन आर्मी अब हमारे स्पेसशिप के पीछे नहीं आ रही, वो लोग उन वॉरियर्स के पीछे जा रहे हैं। ये जानकर लुओ फैंग अपनी फैमिली और पांचों कंट्रीज के लीडर से कहता है, आप सभी लोग प्लीज यहाँ स्पेसशिप में ही रहें, इन हमलावरों से निपट लेने के बाद मैं आप सबको घर ले चलूंगा। जिस पर वो सभी लोग कहते हैं ठीक है। फैंग का ब्रदर उसके पास आते हुए कहता है, ब्रदर आप अपना ख्याल रखना। यूजिन भी यहाँ फैंग की काफी फिक्र कर रही होती है तो लुओ फैंग उससे कहता है, परेशान नहीं हो, मैं अपना पूरा ख्याल रखूंगा। ये कहने के बाद फैंग वहां से अपने स्पेसशिप से बाहर आ जाता है और फ्लाई करते हुए नीचे सी की तरफ जा रहा होता है। जाते जाते वो रास्ते में सोचता है, अब सीरियसली फाइट करने का वक्त आ चुका है। ये कहते हुए फैंग सी में आ जाता है और वहां से सी की तह में जाने लगता है। बबाता लुओ फैंग से कहती है, तुम्हें जो करना है वो करो, मैं उस सैटेलाइट के रुख को बदल रही हूँ जो कि तुम्हारे गोल्डन हॉर्न बहमूत को रिकॉर्ड कर सकती है, इसलिए तुम बेफिक्र हो जाओ। इन अर्थ के लोगों को तुम्हारे गोल्डन हॉर्न बहमूत के बारे में कुछ भी नहीं पता चलेगा। इसे अर्थ के लोगों से छुपाना बहुत ही आसान है। बबाता की ये बात सुनकर लुओ फैंग कहता है, ठीक है। और फिर इसके बाद वो वहां पर अपने गोल्डन हॉर्न बहमूत की बॉडी को बाहर निकालना शुरू कर देता है, जहां पर हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूत यहाँ समंदर के अंदर अपीयर हो जाता है और लुओ फैंग की बॉडी उसके इनर वर्ल्ड में चली जाती है। अब गोल्डन हॉर्न बहमूत वहां पर आते ही बड़ी तेजी के साथ इन सभी नोलांसन क्लैन वालों की तरफ बढ़ जाता है। सी में गोल्डन हॉर्न बहमूत की स्पीड बहुत ही ज्यादा होती है, इसकी वजह से वहाँ समंदर में बहुत ही जोरदार हलचल होने लगती है। गोल्डन हॉर्न बहमूत की बॉडी में नोलांसन आर्मी की तरफ बढ़ते हुए लुओ फैंग बबाता से पूछता है, मुझे उनकी लोकेशन बताओ। बबाता फैंग को नोलांसन आर्मी की एक टीम की लोकेशन बताती है तो फैंग बड़ी ही तेजी के साथ उनकी तरफ जाने लगता है। वहीं दूसरी तरफ हम नोलांसन आर्मी को देखते हैं, वो लोग अपने सामने समंदर में एक लहर को आते हुए देखते हैं। ये देखकर वो लोग हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, आखिर ये क्या है। ये देखकर वो सभी लोग वहां हवा में रुक जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि ये और कुछ नहीं बल्कि गोल्डन हॉर्न बहमूत होता है, जो कि बहुत ही तेजी के साथ आगे बढ़ते हुए उनके ऊपर झपट्टा मारता है। वो लोग भी गोल्डन हॉर्न बहमूत को देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं और कहते हैं, एक जिंदा गोल्डन हॉर्न बहमूत। हमने गोल्डन हॉर्न बहमूत की बॉडी को तलाश करने के लिए पूरी ज़मीन को छान लिया, अनएक्सपेक्टेडली ये मरा नहीं बल्कि जिंदा है।
जल्दी कैप्टन पूरा से कांटेक्ट करो। ये कहते हुए वहाँ से भागने लगते हैं, पर हम देखते हैं कि यहाँ पर गोल्डन हॉर्न बहमूत तो उनके कुछ वॉरियर्स को खा जाता है और फिर से समंदर में चला जाता है और फिर अब सी से बाहर आता है और वहाँ पर उन वॉरियर्स के ऊपर एक जोरदार रोर करता है। ये बात कैप्टन पूरा को मालूम हो जाती है क्योंकि ये वॉरियर्स अपने कैप्टन को ये वीडियो दिखा रहे होते हैं। गोल्डन हॉर्न बहमूत को देखकर कैप्टन पूरा बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है, गोल्डन हॉर्न बहमूत ये मरा नहीं है। इसे देखते हुए टोरवो कैप्टन के पास आता है और कहता है, the supreme descendant of the universe golden horn Bahamut, इसके अलावा ये अभी भी एक छोटा मॉन्स्टर है, हम अमीर हो गए। ये कहते हुए टोरवो और बाकी सभी वॉरियर्स बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और फिर अपने कैप्टन से पूछते हैं, क्या हम अब भी लुओ फैंग को मारने के पीछे जाते रहें या फिर गोल्डन हॉर्न बहमूद को पकड़ने के लिए जाएं? जिस पर कैप्टन पूरा कहते हैं, मुझे लगता है कि ये दोनों चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जब लुओ फैंग के स्पेसशिप के सिग्नल्स गायब हो गए तो अब ये गोल्डन हॉर्न बहमूद यहाँ पर अपीयर हो रहा है। जरूर गोल्डन हॉर्न बहमूद और लुओ फैंग के दरमियान कोई ना कोई कनेक्शन है, चलो चलकर इसे पकड़ते हैं, फिर हमें इसके बारे में पता चलेगा। ये कहने के बाद कैप्टन पूरा और उनकी पूरी आर्मी गोल्डन हॉर्न बहमूद को पकड़ने के लिए चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूद इनके वॉरियर्स के ऊपर अटैक कर रहा होता है, जहां पर हम देखते हैं कि इनके वॉरियर्स गोल्डन हॉर्न बहमूद को इंजर करने की कोशिश कर रहे होते हैं और वो उस पर अटैक करते हैं, पर गोल्डन हॉर्न बहमूद अपनी स्पीड को यूज करते हुए उनके अटैक से बच जाता है। ये देखकर वो वॉरियर्स कहते हैं, जल्दी करो और इसे पकड़ो, इसे यहाँ से बचकर भागने मत देना। वो सभी वॉरियर्स गोल्डन हॉर्न बहमूद का पीछा करते हुए उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं, पर तभी हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूद अपने एक हाथ को यूज करते हुए उनके कुछ वॉरियर्स को मार डालता है। ये देखकर वो बाकी सभी वॉरियर्स दो टीम में डिवाइड हो जाते हैं, एक टीम डिफेंस करती है तो दूसरी टीम अटैक। अब ये दोनों टीम्स एक दूसरे के साथ मिलकर गोल्डन हॉर्न बहमूद के ऊपर अटैक करते हैं, जिसे गोल्डन हॉर्न बहमूद अपने विंग्स को सामने करते हुए ब्लॉक कर लेता है। ये अटैक भी काफी ज्यादा पावरफुल होता है, लेकिन इस अटैक से गोल्डन हॉर्न बहमूद को कुछ भी नहीं होता। फैंग अपने मन में सोच रहा होता है, गोल्डन हॉर्न बहमूद की बॉडी पहले ही ब्रेक थ्रू करके स्टार लेवल के लेवल सेवन पर आ चुकी है और ये मुझसे टू लेवल अबव के वॉरियर्स को भी आसानी से मार सकती है। इन स्टार लेवल एट के वॉरियर्स का सामना करना मेरे लिए तो खतरा भी नहीं है। ये कहते हुए फैंग वहां अपने गोल्डन हॉर्न बहमूद के विंग्स को यूज करते हुए स्लैशेस लगाता है। इन दोनों स्लैशेस की पावर इतनी ज्यादा होती है कि इसके रास्ते में जितने भी वॉरियर्स आते हैं वो सभी के सभी टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं और जो बाकी दो चार वॉरियर्स बच जाते हैं वो ये देखकर बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं और कहते हैं, जल्दी करो, भागो यहाँ से, भागो। वो सभी लोग बड़ी तेजी के साथ अपनी जान बचाकर वहां से भागने लगते हैं, पर गोल्डन हॉर्न बहमूद अपनी स्पीड को यूज करते हुए उनके सामने आ जाता है और फिर अपने सेकंड फेज को ओपन करते हुए डिवोरिंग एबिलिटी को यूज करता है, जिस वजह से हम देखते हैं कि वो सभी के सभी वॉरियर्स इसके अंदर चले जाते हैं और यहाँ पर उनका बचना बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। वो सभी लोग यहाँ पर मर चुके थे। कैप्टन पूरा को ये बात अपने रिस्ट डिवाइस पर मालूम हो रही होती है क्योंकि उनके ये सभी वॉरियर्स के वाइटल सिग्नल्स खत्म हो जाते हैं। ये देखकर कैप्टन पूरा हैरानी के साथ कहता है, टीम वन और टीम टू दोनों के वाइटल सिग्नल्स गायब हो गए हैं। टोरवो कैप्टन पूरा से कहता है, वो लोग टोटल चालीस लोग थे, इतने कम टाइम में वो कैसे गायब हो सकते हैं? रोन्स और उनके साथ साथ जितने भी वॉरियर्स थे वो सब लोग भी हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये हुआ क्या। कैप्टन पूरा भी यहाँ पर सोच में पड़ जाते हैं और फिर अपनी पूरी टीम से कहते हैं, सभी लोग केयरफुल रहना, जिस पर वो सभी लोग भी यस करते हैं और फिर गोल्डन हॉर्न बहमूद की तरफ और भी तेजी के साथ आगे बढ़ने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम फैंग को देखते हैं जो कि गोल्डन हॉर्न बहमूद के इनर वर्ल्ड में होता है और इवल स्माइल करता है और कहता है वो लोग आ रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप सभी लोग चाहते हैं कि मैं स्वेलो स्टार का एपिसोड उसी दिन अपलोड करूं जिस दिन ये एपिसोड आता है, तो फिर आपको इस वीडियो पर एक टारगेट को कंप्लीट करना होगा। वो टारगेट आप सभी लोगों के लिए ये है कि आपको इस वीडियो के नीचे 5000 कमेंट्स पूरे करने हैं। जैसे ही 5000 कमेंट्स पूरे हो जाएंगे तो मैं नेक्स्ट वीक जिस दिन स्वेलो स्टार का एपिसोड आएगा उसी दिन शाम 7 बजे पब्लिक करूंगा। ये मेरा आपके साथ प्रॉमिस है। तो देखते हैं कौन कौन चाहता है कि मैं स्वेलो स्टार का एपिसोड उसी दिन अपलोड करूँ जिस दिन आता है। अब बाता लुओ फैंग के पास आती है और कहती है इवन ये गोल्डन हॉर्न बहमूत एक साथ 15 स्टार लेवल नाइन्थ के वॉरियर्स के साथ फाइट कर सकता है, लेकिन अभी जो वॉरियर्स हमारी तरफ आ रहे हैं उनके साथ फाइट कर पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इनमें जो टोरवो है वो अकेला ही स्टार लेवल लेवल नाइन्थ के 10 वॉरियर्स के बराबर है और इसी के साथ साथ कैप्टन पूरा भी उनके साथ है। तुम्हें बहुत ही ज्यादा केयरफुल रहना होगा। जिस पर फैंग उससे कहता है मैं समझ गया, इसलिए अब मुझे बैटल के लिए अच्छी लोकेशन को चूज करना होगा ताकि वहां पर मैं अपना बेस्ट दे पाऊं और जितनी जल्दी हो सके इन लोगों को ख़त्म कर सकूं। ये कहते हुए फैंग वहां से फ्लाई करते हुए आसमान में आता है और फिर दोबारा से सी के अंदर चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कैप्टन पूरा और उनकी टीम भी उस जगह पर पहुंच जाती है जहां पर लुओ फैंग ने इनके वॉरियर्स को किल किया था। अपने वॉरियर्स की डेड बॉडीज को यूं सी के ऊपर तैरता हुआ देखकर कैप्टन पूरा को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है और वो कहता है यहाँ पर तो ब्लड की बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल है। टोरवो कैप्टन के पास आता है और कहता है कैप्टन पूरा गोल्डन हॉर्न बहमूद सी की तह में है। ये कहने के बाद वो वहाँ सी में सर्च करता है तो उसे गोल्डन हॉर्न बहमूद नजर आ जाता है। वो गोल्डन हॉर्न बहमूद हमसे 200 मीटर्स की दूरी पर है। वो स्टार लेवल 7 का मॉन्स्टर है। उसकी बॉडी लेंथ 700 मीटर्स है। रोन्स ये सुनकर हैरानी के साथ कहता है सिर्फ लेवल 7 का मॉन्स्टर? इस लेवल पर होते हुए भी ये हमारे 40 स्टार लेवल 8 और 7 के वॉरियर्स को मार गया। टोरवो उससे कहता है वो यूनिवर्स के सुप्रीम डिसेंडेंट्स में से एक है, उसकी पावर तो वाकई में ही बहुत टेरिफाइंग है। कैप्टन पूरा कहता है हालांकि गोल्डन हॉर्न बहमूद एक सुप्रीम डिसेंडेंट है, पर मैं नहीं मानता कि एक ऐसा गोल्डन हॉर्न बहमूद जो कि स्टार लेवल 7 पर है वो हमारी 3 टीम्स के अगेंस्ट नहीं जीत पाएगा। अब हम उसे दिखाएंगे कि हम क्या कर सकते हैं। सभी नोलानसन ट्रूप्स मेरे ऑर्डर ध्यान से सुनो, हमें उस गोल्डन हॉर्न बहमूद को जिंदा पकड़ना है, अटैक करो। अब वो सभी वॉरियर्स बहुत ही तेजी के साथ समंदर के अंदर उस गोल्डन हॉर्न बहमूद की तरफ जाने लगते हैं। फैंग को भी मालूम हो जाता है और वो कहता है वो लोग आ रहे हैं। जाते हुए रास्ते में कैप्टन पूरा अपने वॉरियर से कहता है हम सभी लोगों को अकेले फाइट नहीं करनी बल्कि हमारी टेक्निक्स पर भरोसा करना है। उस गोल्डन हॉर्न बहमूद की बॉडी बहुत बड़ी है जिस वजह से उसकी बॉडी मूवमेंट इतनी ज्यादा फास्ट नहीं होगी जितनी कि ह्यूमंस की होती है, इसलिए इसमें तुम लोगों को एडवांटेज मिलेगी। जिस पर वो सभी वॉरियर्स कहते हैं जी हाँ हम समझ गए। और फिर ये कहते हुए वो लोग गोल्डन हॉर्न बहमूद के पास चले जाते हैं और उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। वो मॉन्स्टर भी तेजी के साथ इनकी तरफ आगे बढ़ता है, पर हम देखते हैं कि कैप्टन पूरा गोल्डन हॉर्न बहमूद के अटैक को डोज करते हुए उसके बाजू पर बहुत ही जोरदार अटैक करना शुरू कर देते हैं।
ये देखकर गोल्डन हॉर्न बहमूद वहाँ से बचकर भागने लगता है, पर वो लोग उसका पीछा करने लगते हैं और उस पर बार बार अटैक कर रहे होते हैं। ये देखकर फैंग अपनी स्पीड को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है, पर वो नोलांसन क्लैन वाले वो तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, इसलिए वो तेज़ी से फैंग का पीछा कर लेते हैं और उसके ऊपर फिर से अटैक करने लगते हैं। फैंग यहाँ पर बुरी तरह से फंस चुका होता है, क्योंकि यहाँ पर नोलांसन क्लैन वाले उस पर भारी पड़ रहे होते हैं और फैंग उनसे बचकर भाग रहा होता है। ये देखकर फैंग उन पर अटैक करने की भी कोशिश करता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो सब लोग बहुत ही आसानी से उससे बच जाते हैं। अब नोलांसन आर्मी की तीनों टीम्स गोल्डन हॉर्न बहमूद के अटैक को डोज कर लेती है और फिर उसे चारों तरफ से घेर कर वहां पर खड़े हो जाते हैं और अपने बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक्स को क्रिएट करने लगते हैं। ये देखकर फैंग वहां से बचकर भागने की कोशिश करता है, पर हम देखते हैं कि वो स्पिरिचुअल मास्टर उसे वहां से बचकर भागने नहीं देता और फिर ये तीनों अपने पावरफुल अटैक्स गोल्डन हॉर्न बहमूद के ऊपर कर देते हैं। ये तीनों अटैक्स गोल्डन हॉर्न बहमूद को हिट होने ही वाले होते हैं कि तभी वो वहां पर अपनी एनर्जी को रिलीज करता है, जिससे वो अटैक उसे हिट नहीं होते और फैंग यहाँ पर बड़ी ही मुश्किल से बचता है। कैप्टन पूरा अपने सभी वॉरियर से कहता है एक फॉर्मेशन को क्रिएट करो ताकि ये गोल्डन हॉर्न बहमूद यहाँ से बचकर ना भाग सके। गोल्डन हॉर्न बहमूद इनके अटैक से बचने के बाद वहां पर एक जोरदार रोड करता है और वहां से बचकर भागने लगता है। वो लोग इसका पीछा करने की कोशिश करते हैं, पर वो इन्हें चकमा देकर वहां से निकल जाता है। ये देखकर टोरवो कहता है गोल्डन हॉर्न बहमूद वाकई में ही यूनिवर्स का सुप्रीम डिसेंडेंट है, हमारे इस तरह के इतने ज़्यादा पावरफुल अटैक्स भी उसे नहीं हरा सकते। मेरे हाथ पहले से ही बेबस हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फैंग इस नोलांसन आर्मी से दूर आकर कहता है इनके अटैक सच में काफ़ी पावरफुल थे, जिस वजह से मुझे भी हर्ट हुआ। स्टार लेवल नाइन्थ के वॉरियर्स के साथ फाइट करना वाकई में ही बहुत डिफिकल्ट है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर तो मैं इन्हें नहीं हरा पाऊंगा। ये फाइट लॉन्ग टर्म में मेरे फेवर में नहीं आएगी, इसलिए मुझे भी अपने मोस्ट पावरफुल अटैक को यूज करना होगा। ये कहते हुए फैंग गोल्डन हॉर्न बहमूद की एक टेक्निक को परफॉर्म करता है, जो कि होती है थ्री टैलेंट टेक्निक्स स्ट्रेंथनिंग। इस टेक्निक की वजह से गोल्डन हॉर्न बहमूद की पावर पहले से बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगी। इस टेक्निक का यूज करते ही हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूद की बॉडी से काफी ज्यादा एनर्जी निकलना शुरू हो जाती है। इसका ऑरा इतना ज्यादा था कि नोलांसन क्लैन वालों को भी वहां पर उसके आसपास खड़ा होने में दिक्कत हो रही थी। ये देखकर टोरवो कहता है एवरीवन अपनी पूरी जी जान लगाकर फाइट करो, जिस पर कैप्टन पूरा उनसे कहता है इसे मारना मत, हमें इसे जिंदा पकड़ना है। स्ट्रेंज, इसकी एनर्जी बहुत ही तेजी के साथ बढ़ रही है, 50%, 80%, 120%, 200% और अभी भी और ज्यादा बढ़ती जा रही है। डरना क्यों, ये एक बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी है। सभी वॉरियर्स जल्दी से आगे बढ़ो। वो सभी वॉरियर्स आगे बढ़ते हुए गोल्डन हॉर्न बहमूद के ऊपर अटैक करने के लिए जाने लगते हैं, पर तभी हम देखते हैं गोल्डन हॉर्न बहमूद अपना एक जोरदार पंजा टोरवो के ऊपर मारता है, टोरवो से रोकने की कोशिश करता है, पर यहाँ पर हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूद की पावर बहुत ही ज्यादा थी, टोरवो इसे नहीं रोक पाता और नीचे जाकर जमीन के साथ बहुत बुरी तरह से टकराता है और लुढ़कते लुढ़कते हुए दूर जाकर एक और चट्टान के साथ टकराता है। यहाँ पर तो हमें देखने से ऐसा लग रहा था कि टोरवो काफी इंजर्ड हो चुका है। गोल्डन हॉर्न बहमूद की स्ट्रेंथ को इतना बड़ा हुआ देखकर कैप्टन पूरा को उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। तभी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गोल्डन हॉर्न बहमूद अपने मुंह में लेजर बीम को रेडी करने लगता है। ये देखकर कैप्टन पूरा बहुत ही ज्यादा शौक हो जाते हैं। तभी गोल्डन हॉर्न बहमूद अपनी इस लेजर बीम को उन लोगों के ऊपर छोड़ देता है। ये देखकर कैप्टन कहते हैं बहुत ही बुरा हुआ, जल्दी से इसे डोज करो।
नोलानसन आर्मी के वॉरियर्स जिनके ऊपर भी वो लेजर बीम लग रही होती है, वो लोग अपनी शील्ड को सामने करते हुए इसे ब्लॉक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि ये लेजर बीम तो उनकी पूरी की पूरी बॉडी को यहाँ पर राख बना देती है। वो लेजर बीम वहाँ जिस जिस वॉरियर के साथ टकरा रही थी, वो वॉरियर उसी पल वहाँ पर गायब हो जा रहा था, पूरी तरह से वैनिश। फैंग की ये लेजर बीम कुछ ही पल में वहाँ पर नोलांसर आर्मी के बहुत सारे वॉरियर्स को जलाकर खाक कर देती है। अब इस लेजर बीम अटैक के हो जाने के बाद फैंग कहता है, स्ट्रेंथनिंग टेक्निक को यूज करने के बाद गोल्डन बहमूद की बॉडी की डिफेंस और अटैक पावर बहुत ही ज्यादा बढ़ गई है, सब में कई गुना इजाफा हुआ है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि नोलांसन आर्मी में से अब सिर्फ कैप्टन पूरा, टोरवो और रोन्स ही बचे होते हैं और बाकी इनकी आर्मी में जितने भी वॉरियर्स थे वो सभी के सभी यहाँ पर मारे जा चुके थे। ये देखकर कैप्टन पूरा को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है और वो कहता है, ये मॉन्स्टर हमसे टू लेवल कम है, लेकिन फिर भी इसने हमारे कई स्टार लेवल नाइन्थ के वॉरियर्स की डिफेंस को भी तोड़ डाला और बहुत से वॉरियर्स को तो जान से मार डाला है। और फिर वो अपने इन दोनों वॉरियर्स से कहता है, अपनी उस टेक्निक को यूज करो। कैप्टन की ये बात सुनकर हम देखते हैं कि ये दोनों यहाँ पर इवल स्माइल करते हुए अपनी most of the powerful technique को क्रिएट करना स्टार्ट कर देते हैं। उस टेक्निक के वहाँ पर क्रिएट होते टाइम हम देखते हैं कि समंदर में स्टॉर्म बनने लगता है और साथ ही साथ इन तीनों के वेपन्स बहुत ही ज्यादा बड़े हो जाते हैं। ये देखकर फैंग भी थोड़ा सा घबरा जाता है कि आखिर ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में कि क्या फैंग इनके इतने ज्यादा पावरफुल अटैक का सामना कर पाएगा। आप सब दोस्तों को क्या लगता है मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना।